नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से YouTube channel NRJ Finance पर। तो दोस्तों, जैसा कि कल मैंने बोला था कि एक बार फिर से अब हम लोग डेली कोई ना कोई stocks उठा करके डिस्कस करेंगे और बेसिकली मैं रैंडमली आई मीन कुछ stocks लूंगा जिनमें मुझे लग रहा है कि नहीं बुलिश मूव आने वाला है या ऑलरेडी अगर वो चल रहे हैं, ट्रेंडिंग है, तो ऐसे stocks मैं डेली डिस्कस किया करूंगा। और उसी सीरीज में फिर आज मैंने लिया है COALINDIA को और उसके साथ में कुछ और stocks हैं तो डिस्कस करते हैं। पहले उठाएंगे जब COALINDIA, COALINDIA की बात करें तो 130, 131 यानी 130 और 131 के भाव पे जब ये चल रहा था तभी से मैंने स्टार्ट कर दिया था इसके लिए बोलना कि इसको अब ऐड करने का समय आ चुका है। हालांकि यहाँ पर अगर एक चीज आप देखोगे 200 डीएमए ऑलमोस्ट देखिए ट्वेंटी फिफ्थ जैन के आसपास में मैंने बोला था इसको एक्युमुलेट करने को और नो डाउट, अ, 129 का मैंने बोला था शॉर्ट टर्म में जो बिल्कुल रुकना चाहते हो वो 129 पे निकल जाना अपना स्टॉप लॉस रख करके, और फिर से जब 127, 125 के बीच में आ जाए यानी 125 से 127 के बीच में जब आपको ये स्टॉक मिले तो एंट्री बना लेना। तो दोस्तों इसने 129 तोड़ा यानी स्टॉप लॉस हिट हो गया। उसके बाद में ये 2-3 दिन नीचे आया और देखिए 125 और 127 के बीच में रहा। तो जिन लोगों ने भी इस रेंज में आकर के बाई किया या फिर जिन लोगों ने यहाँ एसएल हिट होने के बाद भी उन्होंने एग्जिट नहीं किया, क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूं COALINDIA को रखे रहो भाई, वो आपको जितना मतलब जितने लोअर लेवल में इसको आप लोग लोगे उसमें आपके फायदे हैं। एक तो वो लेवल ऑलमोस्ट मेंटेन ही कर लेगा स्टॉक, दूसरी बात इस पे आपको डिविडेंड भी अच्छा मिलता रहेगा। तो लॉन्ग टर्म में अगर आप इसको होल्ड कर रहे हो इस प्राइस पे तो कोई दिक्कत थी ही नहीं। तो जिन्होंने भी इस स्टॉक को ऐड किया, अभी आप देख सकते हैं 137 की क्लोजिंग आई हुई है COALINDIA में और जो आज का हाई लगा है वो लगा है 138 का। अब दोस्तों अगर COALINDIA की मैं बात करता हूं तो आपको एक ऑप्शन दिखा दूं। ये ऑप्शन मैंने स्क्रीनशॉट शेयर किया हुआ है, टेलीग्राम पे भी मैंने ये स्क्रीनशॉट शेयर किया हुआ है। COALINDIA का ये ऑप्शन देख रहे हो, हाई इसने आज 10.05 का लगाया। ये ऑप्शन हम लोगों ने डिस्कस किया था जब 5 रुपीस के नीचे ट्रेड कर रहा था, आज से 3-4 दिन पहले इसको डिस्कस किया था मैंने COALINDIA 130 सीई, और ये ऑप्शन आज जस्ट डबल बना करके गया है। तो उम्मीद करता हूं लोगों ने जो व्हाट्सएप मेंबर थे एटलीस्ट उन लोगों ने, अ, आई मीन उसको भरपूर इसका इस्तेमाल किया होगा और प्रॉफिट बुक किया होगा। अब चलिए COALINDIA जब positional की बात आती है, ये तो नो डाउट कई जगह इवन मेरे लास्ट वीडियोस में भी अगर आप चार पांच लास्ट वीडियो उठा लो जहां पे मैं स्टॉक डिस्कस करता हूं तो वहां आपको मिल जाएगा COALINDIA का भी रिकमेंडेशन। अभी भी बोल रहा हूं ये स्टॉक जब भी डिप आए, बहुत देखिए फिर से मैं बोल रहा हूं, जब भी डिप आए, अगर आपको इवन 137 पे भी खरीदना है ना, आप खरीद लो, 100 स्टॉक खरीद के 100 stocks खरीद करके रख दो और उसको समय दो थोड़ा, मे बी आपको फिर ये एक सौ चौंतीस रुपए आता दिखे, मे बी आपको फिर से एक सौ तैतीस यानी 133, 134 पे आता हुआ दिख जाए, वहां पे आप थोड़ा एडिशन और कर सकते हो। लेकिन इस स्टॉक को रखो। ओवरऑल अभी भी मेरे टारगेट्स कंप्लीट नहीं हुए हैं और जैसा कि मुझे लगता है दोस्तों ये स्टॉक आपको बहुत ही जल्द 143 से लेकर के 147, 148 तक के टारगेट्स बना करके देगा COALINDIA। सो ओवरऑल अगर ट्रेंड की बात करें, COALINDIA is in bullish mode और आप जब भी कोई डिप आए इसको ऐड कर सकते हो। Coming to another stock that is TRENT। TRENT में एक हमारे यहाँ मेंबर है फनींद्र जी हैं और उन लोग उन्होंने बहुत ही हैवी क्वांटिटी में इस स्टॉक को उठा करके रखा हुआ है और उनकी वजह से मुझे ये स्टॉक काफी <laughs> क्योंकि मैंने भी देख रखा है दोस्तों, उन्होंने रखा हुआ है शेयर और नो डाउट जब आपका इतना बड़ा अमाउंट फंसा हो तो चिंता तो होती है। तो मैं भी इस स्टॉक को काफी दिन से ट्रैक कर रहा हूँ और जिस दिन ये सच में I mean seven twenty seven thirty के ऊपर जाता है मुझे भी बहुत खुशी होगी कि फाइनली वो जो पेशेंस दो तीन महीने से रखे हुए वो काम आया। तो दोस्तों ट्रेंड क्या है जी, जिस दिन अगर ये देखिए 700 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है, हमें क्लोजिंग चाहिए ट्रेंड में 700 के ऊपर, और जब 700 के ऊपर क्लोजिंग आएगी ऑलमोस्ट you know 705 के आसपास में अगर क्लोजिंग देता है तो फिर वहां पे एक अच्छे चांस रहेंगे ट्रेंड में इसको 720 से लेकर के इवन 760 800 के लेवल बनाने के लिए बहुत अच्छे चांस रहेंगे। तो अभी ये फिर से ट्राई कर रहा है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज करने के लिए, हालांकि किया नहीं है। कल अगर ट्रेंड, आज की जो क्लोजिंग आप देख पा रहे हो इस कैंडल की क्लोजिंग बता रहा है सिक्स सिक्सटी, अ, सिक्स सेवेंटी सेवन यानी छह सौ सत्तर की क्लोजिंग है ऑलमोस्ट। तो दोस्तों कल अगर ये क्लोज करता है ऑलमोस्ट देखिए 690 या 700 के ऊपर क्लोज करेगा तो एक उम्मीद आएगी। और दोस्तों ऐसे में इस स्टॉक को आप तुरंत ट्रैक करना स्टार्ट कर देना और स्टॉप लॉस अगर आपको रखना है शॉर्ट टर्म एसएल में बता देता हूँ, क्लोजिंग बेसिस जो रहेगा सिक्स सेवेंटी, छह सौ सत्तर का रहेगा और उसके बाद में आप इस पे एंट्री लेकर के इसको होल्ड कर सकते हो। तो थोड़ा क्वांटिटी अपनी लिमिटेड रखिएगा, मे बी मैक्सिमम 50 और 100 stocks, not more than that. But yes अगर ये देखिए 705 के ऊपर, या तो फिर वेट कर लो 705 के ऊपर जिस दिन क्लोजिंग दे देता है ट्रेंड उस दिन आप इस पे पोजीशन बनाओ और इसको कंटिन्यू करके ले जाओ बिल्कुल 760 800 तक के लेवल के लिए।
Coming to next stock L N T F H. तो दोस्तों जो शॉर्ट टर्म में जिन लोगों ने भी इस स्टॉक को ऐड किया, अब इन्हें थोड़ा आ, आप लोगों को अलर्ट रहना पड़ेगा L N T F H में। अगर ये कल जो क्लोजिंग है, क्लोजिंग अगर 92 के नीचे देने लगता है तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर आपने ऐड किया था तो बिल्कुल बिना हेजिटेट किए हुए एग्जिट कर जाना इस स्टॉक से। अदरवाइज अगर ये 92 के ऊपर क्लोजिंग बनाए रखता है तो फिर हम लोग इस ट्रेड में बने रहेंगे। I am also holding this stock but now I am also planning to exit if it is breaking 92, because 92 में अगर मैं निकाल देता हूँ कुछ क्वांटिटी और मुझे फिर से एक चांस मिलता है you know 88 87 के आसपास में बाई करने का, तो एटलीस्ट थोड़ा बहुत आप समझ रहे हो ना, मतलब मेरा कम से कम 3-4 पॉइंट का यहाँ पे बेनिफिट हो जाएगा। और जो यहाँ पे मेरी होल्डिंग बनी हुई है 100 के प्राइस से है दोस्तों, तो 100 के प्राइस से सोचिए अभी 92 पे चला, हालांकि मेरा लॉन्ग टर्म का प्लान है, बट यस मैं कुछ क्वांटिटी यहाँ पे लूज करके उसको थोड़ा मिनिमम जा करके यानी मिनिमम लेवल में जा करके ऐड करूंगा। Now coming to CHEMCON, एक बार आप लोगों को याद होगा एक महीने पहले CHEMCON को मैंने डिस्कस किया था, मे बी एक महीने भी ना हुए हों दोस्तों, फिर से वही रेंज आ गई है, वहीं से ये रिवर्सल ले रहा है। और आज व्हाट्सएप में किसी मेंबर ने भी पूछा था कि सर कोई स्टॉक बताओ केमिकल सेक्टर में, मैंने बोला CHEMCON को ऐड कर लो। आई थिंक ये क्वेश्चन कल किया गया था मुझसे, और CHEMCON को बना लीजिए। और मेरा मानना है CHEMCON आपको बहुत जल्दी ऑलमोस्ट you know अभी इसका करंट मार्केट प्राइस 440 के आसपास में, तो 460 480 के टारगेट्स बहुत जल्दी आपको CHEMCON दिखा सकता है। Then one more thing, अगर आप लोग सोच रहे हो टेलीग्राम चैनल को कैसे ज्वाइन करें या फिर व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट लिस्ट कैसे ज्वाइन करें, तो देखिए आप टेलीग्राम चैनल का नेम है NRJ Finance और लिंक में जरूर ध्यान देना T dot me slash N R J finance, क्योंकि आपको डुप्लीकेट चैनल सेम नाम के डुप्लीकेट अदर चैनल्स भी मिल सकते हैं। तो T dot me slash N R J finance Telegram channel का लिंक है और नेम NRJ Finance. Twitter पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो at the rate Vicky N R J Twitter handle है। यूट्यूब पर आप ऑलरेडी वीडियो देख रहे हो तो please subscribe the channel and hit the bell icon, ताकि जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करता हूं वो आप तक आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे देख सकें। अब बात आती है व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट लिस्ट में आप कैसे ऐड हो सकते हो और इसके बेनिफिट क्या है। तो दोस्तों इसमें कई सारे ट्रेड शेयर किए जाते हैं, चार्ट एनालिसिस या फिर आपकी कोई भी क्वेरी होती है वो क्वेरी सारी चीजें डिस्कस होती हैं। तो अगर आपको इसको इसमें ऐड होना है दैट इज कंप्लीटली फ्री, लेकिन उसकी एक शर्त रहेगी दोस्तों, आप लोगों को रेफरल अकाउंट खोलना है और रेफरल अकाउंट खोलने के बाद उसमें ट्रेड भी करना है। अगर आप ट्रेड आपको नहीं करना है तो डेफिनेटली रेफरल अकाउंट मत खोलिएगा, लेकिन अगर आपको इसी में प्राइमरीली ट्रेड करना है तो आप खोल सकते हैं। तो Angel Broking फ्री में DEMAT account ओपन करता है और इसकी चार्टिंग टूल भी इसमें इस समय ट्रेडिंग व्यू का है। Definitely you can go for Angel Broking.
और जो referral link है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कंप्लीटली फ्री है ये। Coming to Upstox, this is also completely free और इसका भी referral link जो है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जीरोधा दोस्तों इसके चार्ज लगते हैं 300 जीरोधा आपको चार्ज करेगा, इसलिए इसका लिंक मैं नहीं, मैं बोलूंगा आपको कि लिंक में क्लिक करने से पहले आप मुझको पिंग कर देना, ताकि मैं आपकी डिटेल लेकर के खुद से रजिस्टर कर दूं, ता-, ताकि आपसे कोई गलती ना हो। और इस पे भी आप अकाउंट ओपन करके ज्वाइन कर सकते हैं। Then coming back to stock, तो CHEMCON की मैं बात कर रहा हूँ, चार सौ चालीस, चार सौ उनतालीस के भाव पे क्लोज हुआ है and this stock looking good for you know 460 and 480 levels. तो आप इस पे पोजिशनल अगर आपको एंट्री बनानी है डेफिनेटली आप बना सकते हैं। क्लोजिंग बेसिस एसएल 418 का रखना, मैं तो बोलता हूं दोस्तों थोड़ा अगर लॉन्ग टर्म पे आप होल्ड कर सकते हो तो 397 का आप क्लोजिंग बेसिस एसएल रखो। और अगर मैं गलत नहीं तो ये स्टॉक इस बार you know 500 plus आपको लेवल भी दिखा सकता है। अगर आप इसको समय दोगे, एटलीस्ट 1 मंथ का समय दो, आपको लेवल मिल जाएंगे। कमिंग टू WIPRO, और दोस्तों एक चीज और है, CHEMCON जो है कल के ट्रेड के लिए भी अगर कल ये 440 के ऊपर कंटिन्यू करता है डेफिनेटली intraday ट्रेड भी आप इस पे बना सकते हो। 447 से 50, 450 तक के टारगेट्स आपको intraday ट्रेडिंग में मिल जाएंगे। Now coming to WIPRO, WIPRO की बात करें तो देखिए intraday अगर ट्रेड बनाना है इसमें तो कल थोड़ा वेट कर लेना आप लोग। जब ये WIPRO 440, 440 के ऊपर की क्लोजिंग बना दे, ठीक है दोस्तों, 440 के ऊपर की जब ये क्लोजिंग बना देता है उसके बाद में इसमें एंट्री लेना थोड़ा ज्यादा सही रहेगा। तो पोजिशनल एंट्री लेनी है आपको डेफिनेटली 440 के ऊपर क्लोजिंग का कल वेट करना, अगर उसके ऊपर ये जाता है क्लोज करता है आप वहां पे एंट्री बना सकते हो। और जो एसएल होगा हमारा क्लोजिंग बेसिस, वो आज का जो क्लोजिंग प्राइस है यानी कि ऑलमोस्ट, क्लोजिंग 435, तो इस 435 को आप अपना स्टॉप लॉस बना करके पोजिशनल इस पे ट्रेड कर सकते हैं। बाकी intraday में दोस्तों मैं बोलूं तो अवॉइड कर सकते हैं। इवन मैं बोलूंगा intraday में शॉर्ट अगर आपको करना है तो 430 का प्राइस अगर ये तोड़ता है यानी 430 के नीचे अगर ये सस्टेन करता है तो फिर आप इस पे intraday में शॉर्ट जरूर कर सकते हो 424 तक के लिए। बाकी मैं तो बोलूंगा intraday में अगर आपको शॉर्ट नहीं करना है तो पोजिशनल के लिए वेट कीजिए, 440 के ऊपर आता है एंट्री लगा दीजिए। Then coming to ICICI प्रूली, तो दोस्तों इस पे भी ये स्टॉक गिरता हुआ चला आ रहा था काफी दिन से, 2 दिन से मैं देख रहा हूँ इस स्टॉक को, ऑब्जर्व कर रहा हूँ। और ये स्टॉक जो है अगर मैं आपको क्लियरली दिखाता हूँ यहाँ पे, ऑलमोस्ट आप देखोगे कि 474 से लेकर के 475 की रेंज में एक अच्छा बेस इसने तैयार किया है। तो अगर आप उस बेस को, ठीक है, अगर ये वाला आप देखोगे ऑलमोस्ट ये वाला जो एक बेस है, अगर इस बेस को आप क्लोजिंग बेसिस एसएल बनाओ, सीबीएसएल, क्लोजिंग बेसिस एसएल क्या होता है आपको टेलीग्राम में पता चल जाएगा। तो क्लोजिंग बेसिस एसएल अगर आप इसका 474 बनाते हो तो दोस्तों ये स्टॉक आपको कहीं ना कहीं टारगेट है 488 से लेकर के 496 तक के टारगेट बहुत इजीली दे करके जाएगा। तो आईसीआईसीआई प्रूली में थोड़ी नजर रखिए, 480 का प्राइस है। अब चलिए बात चलते हैं nifty पे। दोस्तों nifty पे मैं केवल एक ही बात बोलूंगा, पहली चीज तो कांग्रेचुलेशन की nifty ने आज लाइफ टाइम हाई फिर से बना दिया। एक नया जो लाइफ टाइम हाई है nifty का, दैट इज 14,868। दूसरी चीज, कल की जो क्लोजिंग थी उसके ऊपर क्लोजिंग आई है और जो इसके प्रीवियस हाई था इससे ऑल टाइम उसके ऊपर की क्लोजिंग है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं डेफिनेटली यहाँ पे बुलिश ट्रेंड बना हुआ है nifty में। और मैं बोलूंगा स्टॉप, अगर जैसे आपने फ्यूचर पोजिशनल फ्यूचर ले रखा है nifty का तो 14,750 का स्टॉप लॉस रख करके, क्लोजिंग बेसिस स्टॉप लॉस रख करके आप इस पे बने रह सकते हैं। अभी जो एक्सपेक्टेड इससे टारगेट्स हमें मिलने हैं, जो आज का हाई है दैट इज 14,860, 860 के ऊपर अगर कंटिन्यू करेगा तो फिर 15,000 का जो मैंने कल के वीडियो में भी बोला था वो लेवल आने के पूरे चांसेस हैं और अभी भी बरकरार है। हो सकता है हमें इसी वीक में मिल जाए, हो सकता है अगर इस वीक में नहीं मिलते तो मैं आपको ये भी बता दूं कि फिर हो सकता है nifty रिवर्स कर जाएगा और रिवर्स करके ऑलमोस्ट 14,400 500 तक आकर के फिर से दोबारा ऊपर जाएगा 15,000 के लिए। तो ये तो थी अपनी एनालिसिस। बाकी आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और पहली बार अगर वीडियो देख रहे हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन हिट कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। कल फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, कुछ stocks Discussion करेंगे। Thank you.